कोरोना काल के दो साल के सन्नाटे के बाद इस बार की दिवाली पर लोगों ने जमकर धमाल किया। एनजीटी ने ग्रीन पटाखे बेचने और दो घंटे के समय के भीतर पटाखे जलाने का समय निर्धारित किया था, लेकिन सब बारूद के धमाकों में गुम हो गया और पटाखों के धुएँ में आदेश धुंधला पड़ गया। छतरपुर में आज के दिन वायु प्रदूषण का स्तर तीन दशमलव आठ गुना बढ़ गया, जो कि सेंसिटिव लोगों के लिए खतरनाक है। एयर क्वालिटी इंडेक्स बताता है कि पूरे देश में वायु प्रदूषण का स्तर बढ़ चुका है, जो कि अभी जारी रहेगा। जब इस संबंध में लोगों से बात की गई तो उन्होंने इसे सीधे धर्म से जोड़कर अन्य त्योहारों की दुहाई दी। हालाँकि लोगों का यह भी कहना है कि इस बार दुकानदारों ने भी कम धुएँ व कम आवाज़ वाले पटाखे बेचे हैं, जिससे प्रदूषण कम हुआ है।
हमारे साथ कुछ युवा साथी मौजूद हैं, आइए उनसे पूछते हैं इस बारे में। जी क्या नाम है आपका?
पंकज रावत।
पंकज जी बताएँ, अभी दो साल तक कोरोना के टाइम पर हम पूरी तरीके से माहौल बहुत शांत रहा, ना शोरगुल रहा, ना कोई प्रदूषण रहा, लेकिन अब दीपावली पर हमने जमकर धमाल मचाया है। तो इस दौरान आप क्या समझते हैं कि वातावरण दूषित हुआ है, कैसा महसूस करते हैं आप?
नहीं सर, एक्चुअली आप भी जानते हो इस चीज़ को, दो साल से इंसान फ्री हुआ है, अभी त्यौहार का इतना जोश है तो मन मना मतलब उतना भी नहीं रहा, लेकिन हाँ काफ़ी उत्सुकता थी आदमियों में मतलब इस चीज़ दीपावली को लेके, तो लगभग काफ़ी हम, लेकिन उतना पॉल्यूशन नहीं हुआ इस बार, उतना पटाखे नहीं जले हैं।
ये पक्का?
हाँ, उतना नहीं हुआ है कहीं पे भी।
आपका क्या नाम है?
सौरभ सोनी।
सौरभ बताएं, जो इस बार चूँकि स्टेडियम में पिछली बार की अपेक्षा बहुत ज़्यादा दुकानें थीं, तो मुझे लगता है कि इस बार पटाखों की बिक्री बहुत ज़्यादा हुई है और जो एयर पॉल्यूशन का इंडेक्स है वो जो बता रहा है वो ये कि सेंसिटिव लोगों के लिए काफ़ी रिस्की है, क्या मानते हैं?
देखिए सर, मैं कहना चाहूँगा कि अगर पॉल्यूशन का अगर लेके चलें तो न्यू ईयर भी आता है, क्रिसमस भी आता है, उन सभी जगह पे मतलब पटाखे मतलब हमेशा की तरह हर साल दिवाली से ज़्यादा फोड़े जाते हैं, न्यू ईयर पे भी, ठीक है। तो ये सिर्फ अगर देखा जाए तो सिर्फ दिवाली पे ही ज्ञान देना सभी लोगों का कि दिवाली पे ही पटाखों का पॉल्यूशन होता है, तो ऐसा कुछ नहीं है। दिवाली हम लोग हर साल की तरह बहुत अच्छे से मनाते आए हुए हैं और इस साल बहुत ज़्यादा अच्छे से मनाई गई है क्योंकि पिछले साल कोरोना था, उसके उसके बावजूद दिवाली इतने अच्छे से तरीके से मनाई गई है। तो मैं कहना चाहूँगा कि पटाखे अगर बोला जाए तो सिर्फ दिवाली के लिए नहीं है, अगर पटाखे का अगर अपन को करना भी है तो क्रिसमस भी है, न्यू ईयर भी है और चुनावी माहौल में अगर देखा जाए।
एनजीटी ने एनजीटी ने एक आदेश दिया था कि ग्रीन पटाखे चला जाएं, क्या आपको लगता है कि ग्रीन पटाखे छतरपुर में आए होंगे?
जी। ग्रीन पटाखे देखो देखिए दादा कहीं पे नहीं है, ये सिर्फ चुनावों के लिए महत्वपूर्ण है। बाकी अगर ज़मीनी स्तर पर देखा जाए कहीं नहीं है।
लेकिन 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 दादा इस बार इस बार ये चीज़ हुई है कि जो बड़े बड़े पटाखे, जो देसी पटाखे वगैरह आते थे, ज़्यादा पॉल्यूशन और ज़्यादा तेज़ आवाज़ वाले, तो वो सारे बैन हैं। और, और लगभग सारे दुकानदारों ने इस चीज़ का अच्छे से ध्यान रखा है कि उनको वो पटाखे ना लाने पड़े या किसी को देने ना पड़े।
तो कुल मिलाकर जो एनजीटी का आदेश था उसको लेकर दुकानदारों ने भी प्रयास ये किया है कि इस तरह से जो प्रदूषण फैलाते हैं या बड़ी आवाज़ वाले पटाखे वो ना लाए जाएं। और जैसा कि हमने युवाओं से बात की, उनका कहना है कि केवल दिवाली के त्यौहार के समय ही ऐसी बात क्यों उठती है, बाकी जगहों पर भी या बाकी त्योहारों पर भी या न्यू ईयर पर भी इस तरह की बात होती है। तो कोशिश ये हम अपनी तरफ से कोशिश करें कि कम आवाज़ वाले और कम धुएँ वाले। दीपों का पर्व दीपावली निकल चुका है और इस दीपावली में लोगों ने जमकर धमाल किया है। हालांकि एनजीटी द्वारा ये आदेश दिया गया था कि ग्रीन पटाखे चलाए जाएं, लेकिन अगर ग्रीन पटाखों की बात करें तो छतरपुर जैसे शहर में ग्रीन पटाखों का कोई मतलब नहीं है। और यही वजह है कि यहाँ पर आतिशबाजी जमकर हुई। रात आठ बजे से दस बजे तक का समय था, लेकिन रात एक बजे तक जमकर आतिशबाजी होती रही। और अब अगर वायु प्रदूषण की अगर हम बात करें तो जो एआईआर है, एयर कंट्रोल इंडेक्स है, उसकी अगर बात करें तो बताया जा रहा है कि वो सामान्य से ज़्यादा हो चुका है, यानी कि सेंसिटिव लोगों के लिए ये अब ख़तरनाक हो चुका है। यानी कि कोरोना काल के समय जो स्वच्छ वातावरण था, जो माहौल था, एक साफ़ सुथरी हवा थी, लेकिन अब वो हवा गायब हो चुकी है और इन पटाखों के धुएं से, शोर से पूरा वातावरण प्रदूषित हो चुका है।